तारीख है तीन मार्च 2023 ओम शांति बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, जब स्वच्छ पौधों पर पाँच विकारों की मैल चढ़ती है, तब भ्रष्टाचार बढ़ता है। अब तुम्हें श्रेष्ठाचारी बनना और बनाना है। तो कभी कभी बाबा हमको क्या कहते हैं, हम कौन है? हम आत्माएँ। हम आत्माएँ खुशबूदार फूल है। तो आज बाबा ने कहा है हम आत्माएँ स्वच्छ पौधे पर पौधा है। तो बाबा कहते हैं उन पर पाँच विकारों की मैल चढ़ती है, तब भ्रष्टाचार बढ़ता है। अब तुम्हें शिष्टाचारी बनना और बनाना है। बाबा क्या है? माली है ना, बागबान है। तो वो हमको अच्छे से अच्छा पौधा बनाते हैं या कहो अच्छे से अच्छा खुशबूदार फूल बनाते हैं। तो बाबा आज कहते हैं हमें क्या बनना है? शिष्टाचारी और बनाना भी दूसरों को वही है। तो आज का प्रश्न है, श्रेष्ठ बनने के लिए श्री श्री शिव बाबा की श्रेष्ठ मत कौन सी मिलती है? श्रेष्ठ बनने के लिए श्री श्री शिव बाबा की श्रेष्ठ मत कौन सी मिलती है? उत्तर है, श्रेष्ठ बनने के लिए बाप की श्रीमत मिलती है। बच्चे, कम से कम आठ घंटे मेरी सर्विस पर रहो। आठ घंटा भल उस गवर्नमेंट की सर्विस करो, लेकिन आठ घंटा मुझे याद करो। वह स्वदर्शन चक्र फिराओ। साथ साथ शंख ध्वनि करो। सबको कहो कि गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रहकर बाप से वर्षा लो। तो अभी बाबा ने क्या कहा है? बाबा की श्रीमत क्या है श्रेष्ठ बनने के लिए? कम से कम आठ घंटे मेहनत करनी है। हमें क्या करना है? सर्विस पर रहना है। आठ घंटा भले हम गवर्नमेंट की जॉब करें, हमारे शरीर निर्वाह अर्थ जो भी हम काम करते हैं वो, लेकिन बाबा कहते हैं आठ घंटा मुझे याद करो या स्वदर्शन चक्र फिराओ, वो दोनों एक ही है। जब हम स्वदर्शन चक्र भी घुमाते हैं तो वो बाबा की श्रीमत के अनुसार हम अपने ही पाँच स्वरूपों के दर्शन करते हैं। तो आज बाबा ने कहा ना कि जब हम अपना दर्शन करते रहते हैं तो बाबा ने आज क्या कहा है अव्यक्त मुरली में कि बाबा मिलन में कि ना प्रदर्शन करना है ना पर चिंतन करना है। तो क्या करते हैं हम अपना, और ना तो परमत में जाना है। हमें क्या बनना है? परोपकारी बनना है। तो जब हम स्वदर्शन अपना ही दर्शन करेंगे, अपना ही चिंतन करेंगे, तो अपनी ही आत्मा में बाबा से हम लेके हम अपने अपने आप में शक्ति भरेंगे, पावर भरेंगे। साथ साथ शंख ध्वनि करो। शंख ध्वनि का अर्थ क्या है कि बाबा कभी कभी कहते ज्ञान दो सबको, लेकिन आज शंख ध्वनि करो मीन्स बाबा का मैसेज दो सबको। कहो कि गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रहकर बाप से वर्षा लो। गीत आज का है, किसने यह सब खेल रचाया। ओम शांति। मीठे मीठे बच्चों ने गीत सुना।
अभी बाबा स्टोरी की तरह हमें हमारी स्टोरी कहते हैं कि सतयुग में क्या होता है। बच्चे पहले बहुत ही सतयुग के सुख भोगते थे, बहुत मस्त थे, खुशियां ही खुशियां थी, सिर्फ भारत ही था और कोई खंड नहीं था। भारतवासी यथा राजा रानी तथा प्रजा सब बहुत मजे में थे, खुशी में थे, कभी कोई भ्रष्टाचार नहीं होता था। सतयुग में देवी देवता श्रेष्ठाचारी थे, जिन्हों की कितनी महिमा गाई जाती है। महिमा यथा राजा रानी तथा प्रजा सबकी होती है। फिर माया आकर चटकती है, विलन की एंट्री होती है। यह भी ड्रामा बना बनाया है। तो अभी इतना अच्छा सब कुछ जा रहा था सतयुग और त्रेता में, अभी क्या हुआ बाबा कहते हैं माया आकर चटकती है, मीन्स माया एंट्री मारती है। कब से? द्वापर से। तो बाबा क्या कहते हैं, यह भी ड्रामा बना बनाया है, उसका उस, उसका उस वक्त उसका भी टाइम हुआ, शुरू हुआ माया का ड्रामा में, जिसको अच्छी रीति समझना है। बाप के सिवाय कोई समझा न सके। बाप ही भारत और विश्व को सदा सुखी शांतमयी बनाए, सब कुछ करके फिर खुद छिप जाते हैं। यह किसकी महिमा है? परमपिता परमात्मा की। तो बाबा क्या करते, इतना सब कुछ देते हैं, उसके बाद छिप जाते हैं। भारत में जब स्वर्ग था तो देवी देवताओं का राज्य था, सतो प्रधान था, दुख का नाम निशान नहीं था। फिर आधा कल्प बाद रावण राज्य हुआ। सत्युग के देवताओं के लिए गाया जाता है संपूर्ण निर्विकारी मर्यादा पुरुषोत्तम। वहां तो कभी भ्रष्टाचार हो नहीं सकता। कहाँ? सतयुग में। वहां तो श्रेष्ठाचारी थे। पौधे पौधे जो स्वच्छ थे उन पर पांच विकारों की मेल चढ़ने से, मीन्स हम आत्माएं ऊपर पांच विकारों की मेल चढ़ने से भ्रष्टाचार होते होते अब पूरा भ्रष्टाचार हो गया है। राजा रानी तथा प्रजा जो श्रेष्ठाचारी थे वह अब सभी भ्रष्टाचारी बन पड़े हैं। गाते भी हैं, मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं, आपे ही रहम करो। ओ गॉड फादर रहम मांगते हैं। देवी देवताओं के आगे जाकर कहते हैं हमको ऐसा बनाओ, मीन्स अपने जैसा बनाओ, देव, देवी देवता जैसे। ड्रामा को तो जानते नहीं कि फिर ऐसा कब बनेंगे। तो तुम श्रेष्ठाचारी थे, भ्रष्टाचार का नाम नहीं था। बाबा हमें सब कुछ हमारा पास्ट याद दिला रहे हैं जो हम भूल गए हैं। इस समय सभी मनुष्य भ्रष्ट भ्रष्ट बन पड़े हैं। यथा राजा रानी तथा प्रजा अब भ्रष्टाचारी से शिष्टाचारी कैसे बन सकते हैं, यह कोई जान जानते नहीं है। तो बाबा कहते हैं यथा राजा रानी तथा प्रजा सब मनुष्य भ्रष्ट बन पड़े हैं। अब भ्रष्टाचारी से श्रेष्ठाचारी कैसे बन सकते हैं, यह कोई नहीं जानते हैं। यह है ही पतित दुनिया।
भ्रष्टाचार होना ही है। अब बाप कहते हैं जो कुछ समझो वह फिर औरों को समझाओ। बाप की महिमा गाते हैं, अपने आप सब कुछ करके अपने आप छिपाया। निराकार भगवान को आना जरूर पड़ता है। शिव जयंती मनाते हैं, कैसे आते हैं अभी तुम बच्चे जानते हो। शिव पावन, उनको आना ही तब है जब सारी सृष्टि पतित बन जाती है। उसको आकर पावन बनाना है, उसका ये रोल है, पार्ट है ड्रामा में। दो चार को तो पावन नहीं बनाएंगे ना। यथा राजा रानी तथा प्रजा पावन थे, फिर अब यथा राजा रानी तथा प्रजा सब पतित है। अभी तो राजा रानी है नहीं, जानते हैं राजे लोग थे, अब उन्हों की राजाई है नहीं। ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो साहूकार लोग, जमींदार आदि धन देते थे। कोई ने बीस तीस हजार दिया तो टाइटल मिल जाता था। बाबा अनुभवी है ना, मीन्स ब्रह्मा बाबा ने ब्रिटिश का राज्य देखा हुआ है। तो बाबा कहते हैं बाबा अनुभवी था, मीन्स ब्रह्मा बाबा। शिव बाबा ने भी अनुभवी रथ लिया है। कौन अनुभवी रथ है? ब्रह्मा बाबा। ऐसा वैसा रथ थोड़े ही लेगा। बड़े बड़े राजाएं होते, बाबा देखो एग्जाम्पल देते हैं, बड़े बड़े राजाएं होते हैं तो वह घोड़े बहुत फर्स्ट क्लास रखते हैं। जानवरों में भी कोई कोई बहुत अच्छे होते हैं, जैसे ऊंट कोई बहुत अच्छे होते हैं, बैठे तो जैसे एरोप्लेन चलता है। कोई तो ऐसा होता है जो बहुत डंडे लगाने पड़ते हैं, तो ऊंट में भी देखो बाबा कहते कैटेगरी होती है। तो बरोबर यह भारत पांच हजार वर्ष पहले स्वर्ग था, स्वर्ग था, यह तो मशहूर है। क्रिश्चियन लोग भी कहते हैं क्राइस्ट से तीन हजार वर्ष पहले स्वर्ग था, तो बरोबर कल्प पांच हजार वर्ष का हो गया। खुद ही कल्प की आयु बतलाते हैं, फिर सतयुग को लाखों वर्ष कहते हैं, क्योंकि कहते हैं वैसे कि क्राइस्ट से तीन हजार पहले स्वर्ग था और बाद में कहते हैं सतयुग लाखों वर्ष कहते हैं। तो बाबा कहते हैं ऐसी ऐसी पॉइंट्स बाबा समझाते हैं जो धारण कर दूसरों को समझानी है, परंतु समझाते नहीं। बाबा देख रहे हैं हम किसको, कितनों को समझाते हैं कितनों को नहीं। तो बाबा कहते हैं परंतु समझाते नहीं। अभी तुम बच्चे जानते हो बरोबर हम श्रेष्ठाचारी थे, यथा राजा रानी तथा प्रजा श्रेष्ठ थे। शेर बकरी इकट्ठे जल पीते थे। वहां कंस, जरासंगी, हिरण्यकश्यप आदि कुछ भी नहीं थे। कहाँ? सतयुग में। हिरण्यकश्यप आदि को सतयुग में और कृष्ण, श्री कृष्ण को फिर द्वापर में ले गए हैं। रावण को त्रेता में ले जाते हैं। अब असुरों के अलग अलग नाम दे देते हैं। कुंभकर्ण आदि भी सब असुरों के नाम हैं। अभी है आसुरी संप्रदाय अर्थात आसुरी मत पर चलने वाले। तो बाबा ने कहा किसी को उठाकर कहीं डाल दिया, किसी को उठाकर कहीं रख दिया, तो पूरे पूरे कंफ्यूजन है अभी।
अभी बाप आकर के श्रीमत देते हैं जिससे तुम ब्राह्मण से देवता बनते हो। परमपिता परमात्मा ब्रह्मा के मुख कमल से ब्राह्मण, देवता और क्षत्रिय धर्म की स्थापना करते हैं। कौन सा धर्म? तीन धर्म, ब्राह्मण, देवता और क्षत्रिय धर्म की स्थापना करते हैं परमपिता परमात्मा ब्रह्मा के मुख कमल से। दूसरा कोई धर्म वहां होता नहीं। सतयुग त्रेता में तो दूसरा कोई धर्म स्थापन हुआ नहीं है। दोनों युग की एज तो एक जैसी 1250 है। सतयुग में देवी राज्य, त्रेता में क्षत्रिय राज्य, सूर्यवंशी और चंद्रवंशी। यह सूर्यवंशी और चंद्रवंशी राजधानी किसने स्थापन की? क्या ऐसे कहेंगे कि चंद्रवंशी राजधानी राम ने स्थापन की, सूर्यवंशी राजधानी लक्ष्मी नारायण ने स्थापन की? नहीं, दोनों ही स्थापन करने वाला परमपिता परमात्मा है। स्वर्ग का रचयिता है बाप। सतयुग त्रेता की राजाई रची है। गाया भी जाता है परमपिता परमात्मा ने ब्रह्मा मुख से ब्राह्मण, देवता और क्षत्रिय धर्म रचा। बाप कहते हैं यह जो तुमको ज्ञान सुनाता हूँ यह यह फिर प्रायलोप हो जाएगा, डिसअपियर, गुम हो जाएगा। इस्लामी, बौद्धि आदि जो धर्म स्थापन करके गए हैं उनका नाम, रूप, देश, काल आदि तो नहीं भूलेंगे, क्योंकि वो अभी भी चलता है तो सबको याद रहता है, उनको तो सब जानते हैं ना। यह देवता धर्म में कैसे स्थापन करता हूँ, यह ज्ञान सब भूल जाएंगे। द्वापर में फिर कितने धर्म स्थापन हो जाते हैं। एक ही इस्लामी बौद्धि धर्म में यह सैकड़ों हो गए हैं, तो उनमें भी बहुत अंदर अंदर डिवीजन हो गया है। तो बाबा कहते हैं सिर्फ एक देवता धर्म जो मैं स्थापन करता हूँ वो ही गुम हो जाता है, वो भी ड्रामा में लिखा है इसलिए गुम हो जाता है। तो बाबा कहते हैं आपस में कितने लड़ते हैं, क्योंकि उसमें भी अंदर अंदर डिवीजन हो गए हैं इसलिए। अभी तुम जानते हो बाबा कैसे सब कुछ करके अपने आप को छिपा लेता है। वो चले जाते हैं परमधाम में। कल भी मुरली में बाबा ने कहा ना कि ब्रह्मा को ब्रह्मा से रचना करवा के उसका पालन भी विष्णु बन के करना है, लेकिन बाबा कहते हैं मैं नहीं करता। तो बाबा चले जाते हैं, छिप जाते हैं कहाँ? रिटायरमेंट में, परमधाम में। स्वर्ग में जो देवी देवताएं थे उनको फिर माया आकर चटकी, पकड़ लिया माया ने, पूरे बेगुण बन गए हैं। गाते भी है मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं, तब तो गुणवान देवताओं की पूजा करते हैं। बड़े बड़े राजाओं के पास अंदर।
महलों में मंदिर रहते हैं, पूजा करते हैं। ऐसा कोई राजा नहीं होगा जिसके पास मंदिर ना हो। अब बच्चे जानते हैं शिव बाबा की श्रीमत पर चलना है, कदम कदम पर श्रीमत लेनी है, तभी तभी सो देवी देवता बनेंगे। परंतु श्रीमत पर भी चलते नहीं। बाबा कहते हैं कोई भी बात में कुछ मूंझो तो चिट्ठी लिखकर पूछो, बाप को याद करो। माया ऐसी है जो स्वर्ग स्थापन करने वाले परमपिता परमात्मा को याद करने नहीं देती। बाबा जानते हैं तूफान बहुत आएंगे, परंतु चिट्ठी लिख पूछना चाहिए। तो अभी कोई भी हमें कोई डाउट हो, संशय हो, कुछ भी हो, बाबा कहते हैं रात को चार्ट में लिख दो, किसी की, कि, को, कोई भी कोई मुरली में उसका आंसर मिल जाएगा आपको, या किसी निमित्तात्मा से आपको आंसर मिल जाएगा। तो बाबा कहते हैं परंतु चिट्ठी लिख पूछना चाहिए, इस हालत में क्या करें, बच्चे की शादी है, इस हालत में क्या करें, कोई मरा है, क्या करे, मत लेनी चाहिए। श्रेष्ठ बनना है तो श्रीमत पर चलना है, चॉइस हमारी है। श्री कृष्ण की मत तो हो ना सके, श्री कृष्ण पतित दुनिया में कैसे आ सकता है? श्री कृष्ण की आत्मा खुद अंतिम जन्म में राजयोग सीख रही है, ब्रह्मा बाबा। सिर्फ श्री कृष्ण की आत्मा है क्या? जो भी देवी देवता घराने वाले हैं वह ब्राह्मण बने हैं। तो अभी हम भी ये ज्ञान ले रहे हैं, पुरुषार्थ कर रहे हैं, राजयोग सीख रहे हैं। कदम कदम श्रीमत पर चलना है। बाप कहते हैं जितना हो सके बाप को याद करते रहो, तुम्हारे पापों का बोझा बहुत है। भले कोई गवर्नमेंट सर्विस में है, आठ घंटे गवर्नमेंट की नौकरी है, बाकी जो समय है उसमें याद करो। कम से कम आठ घंटा तुम मेरी सर्विस करो, बाप को याद करो, स्वदर्शन चक्र फिराओ, शंख ध्वनि करो। कौन सी? बाबा कहते हैं कौन सी शंख ध्वनि? मीन्स मैसेज देना। इसमें, इस कॉन्टेक्स्ट में बाबा कहते हैं मुरली में आज सबको कहो गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रह करके बाप से वर्षा लो। तो क्या करना है? शंख ध्वनि क्या करनी है? सबको कहो गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रह करके बाप से वर्षा लो। बाप स्वर्ग रचते हैं तो स्वर्ग का वर्षा मिलना चाहिए। भारत ही स्वर्ग का मालिक बनता है, अभी तो नर्क का मालिक है। नर्क में दुखी होते हैं तब बाप को याद करते हैं, परंतु जानते नहीं कि बाप क्या देगा। बाप के लिए कहते हैं सर्वव्यापी है, भीतर ठिकर में है। बाप कहते हैं तुमने कितनी भूल की है, परंतु यह भी ड्रामा में नोंद है। अब उनसे बाहर निकलो। यह भक्ति आदि करते करते तुम तंग हो गए हो, क्योंकि कंफ्यूज हो गए हम।
अभी भक्ति भी व्यभिचारी हो गई है, नहीं या व्यभिचारी हो गई है, सॉरी। मौत आकर सामने खड़ा है तो हम कईयों की भक्ति करते हैं, देवी देवताओं को पूछते रहते हैं और बाद में जब कुछ नहीं मिलता है तो हम जाके गंगा को पति पावनी पा, पानी को भी पूछते हैं, पीपल के ट्री को पूछते हैं। तो बाबा कहते हैं अभी भक्ति भी व्यभिचारी हो गई है, मौत आकर सामने खड़ा है तो श्रीमत पर चलना चाहिए। परंतु बच्चे ऐसे बाप को भूल जाते हैं। माया रावण का राज्य कैसे चलता है यह भी कोई जानते नहीं है। रावण का बुत जलाते हैं, यह पीछे रिवाज निकला है। रावण को जलाते हैं परंतु हर वर्ष रावण बड़ा होता जाता है। आगे मीन्स पहले दस फुट का बनाते थे, फिर पंद्रह फुट का बनाया, फिर पचास फुट, एकदम छत जितना लंबा बनाते हैं। बुद्ध का भी बहुत बड़ा चित्र बनाते हैं। इतने बड़े मनुष्य तो होते नहीं, जास्ती में जास्ती मनुष्य छह फुट के होंगे। लक्ष्मी नारायण भी इतने ही होंगे। ऐसे नहीं वहां आयु बड़ी होती है तो बड़े बन जाते हैं, मीन्स इतने लंबे लंबे हो जाते हैं, नहीं। मनुष्य मनुष्य ही है। जैसा अभी देखते हैं भिन्न भिन्न वैरायटी है, कोई लंबा है, कोई थोड़ा मीडियम है, कोई शॉर्ट है। तो बाबा कहते हैं मनुष्य मनुष्य ही है, जैसा अभी देखते हैं भिन्न भिन्न वैरायटी है, कोई काले कोई कैसे। भारत में सुंदर भी थे, अभी श्याम बने हैं। सुंदर बनाने वाला है बाबा, वह है हसीन मुसाफिर, वह तुमसे बात कर रहे हैं, उनको भूलना नहीं चाहिए। तो देखो ये हमारी जर्नी है, कहाँ कॉन्फ्लुएंस एज में मीन्स संगम पर जा रहे हैं हम सतयुग में, डेस्टिनेशन हमारा सतयुग है। तो अभी ये हमारी जर्नी है। तो बाबा हमारे साथ कौन है? हसीन मुसाफिर, वह तुमसे बात कर रहे हैं, उनको भूलना नहीं चाहिए। इनको साकार को मीन्स ब्रह्मा बाबा को भल भूल भी जाओ, हमेशा समझो बाबा हम सजनियों को मीन्स शिव बाबा हम सजनियों को खूबसूरत परिजादा बनाते हैं, मीन्स एंजल बनाते हैं। कहते हैं ना एक तालाब है जहां डुबकी लगाने से मनुष्य परी बन जाते हैं। अभी तुम समझते हो ज्ञान सागर द्वारा ज्ञान की परी बन जाते हैं। अभी तो नरक की परी होना, बल कितना भी कोई फैशन करे, पाउडर आदि लगावे, फिर भी है तो नरक में ना। कोई से भी पूछो यह स्वर्ग है वह नरक है, कहते हैं साहूकारों के लिए स्वर्ग है। वो सही बात है ना, रिच पीपल के लिए ये तो स्वर्ग है, हेवन है। स्वर्ग नरक को भी जानते नहीं, तो श्रीमत का ख्याल रखना चाहिए। श्रीमत को भी जानते नहीं, जिसने इतना श्रेष्ठ बनाया उनका नाम रूप गुम कर दिया है। गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे। अब माता किसको कहा जाता है यह तुम जानते हो जरूर, जिसमें बाप प्रवेश कर रचना रचते हैं उनको माता कहेंगे, ब्रह्मा बाबा हमारी बड़ी माँ।
यहाँ तुम समझते हो हम प्रजापिता ब्रह्मा की मुखवंशावली है, शिव बाबा के पोतरे पोतरिया है, तो बाप के भी नाम है। बीच में बाप दलाल जरूर चाहिए। कौन अभी इधर बाप दलाल मीन्स ब्रह्मा बाबा। बीच में बाप दलाल जरूर चाहिए जो तुम पोतरे पोतरिया कहलाओ। दादे से वर्षा लो, तो दादा कौन है? शिव बाबा। तो यह दलाल है मीन्स ब्रह्मा बाबा, इनसे वर्षा नहीं मिल सकता, इनको भी वर्षा शिव बाबा से लेना है, शिव बाबा की मत पर चलना है। तो ब्रह्मा बाबा इन बिटवीन हो गए। तो बाबा कहते हैं तुम्हें ब्रह्मा के द्वारा शिव बाबा से वर्षा मिलता है, परंतु बाबा कहते हैं तुम इनको भी भूल जाओ, मीन्स ब्रह्मा बाबा को। शिव बाबा से तुमको मत लेनी है। शिव जयंती मनाते हैं परंतु बिल्कुल जानते नहीं। स्वर्ग बनाने वाले बाप का यादगार गुम कर दिया है, नर्क बनाने वाले के यादगार रख दिए हैं। दिन प्रतिदिन भ्रष्टाचार होता जाता है। कोई को अगर क्रोध आता है तो समझना चाहिए हमारे में यह भूत है, फिर हम श्रेष्ठाचारी कैसे कहला सकते हैं। तुम्हें श्रेष्ठाचारी बनने का पुरुषार्थ जरूर करना है। अच्छा, मीठे मीठे शिकले बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। शुक्रिया बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार है, पहली पॉइंट है बाप की याद और ज्ञान सागर के ज्ञान से सुंदर ज्ञान परी बनना है। कदम कदम पर शिव बाबा की मत पर जरूर लेनी है, तो कदम कदम पर शिव बाबा की मत जरूर लेनी है। दूसरी पॉइंट है श्रेष्ठाचारी बनने के लिए अंदर से भूतों को निकाल देना है। काम, क्रोध, लोभ, जो भी हमें भूत है विकारों के, कोई भी भ्रष्ट बनाने वाला काम नहीं करना है। आज का वरदान है समस्याओं रूपी पहाड़ को उड़ती कला द्वारा सेकंड में पार करने वाले सहज पुरुषार्थी भव। समस्याओं रूपी पहाड़ को उड़ती कला द्वारा सेकंड में पार करने वाले सहज इजी पुरुषार्थी भव। विस्तार में बाबा ने समझाया है, हिमालय पर्वत जितनी बड़ी समस्या को भी पार करने के लिए उड़ती कला की विधि को अपनाओ। तो बाबा कहते हैं चाहे कितनी भी समस्या बड़ी हो, हिमालय पर्वत जितनी बड़ी समस्या को भी पार करने के लिए उड़ती कला की विधि को अपनाओ। तो उड़ती कला की विधि हम कैसे ले सकते हैं? बाबा का ज्ञान, बाबा के साथ योग लगाने से हम इतने हल्के होते, होते जाएंगे और बाबा से हमें शक्तियां मिलती जाएगी और हम इतनी आसानी से समस्याओं को भी जीत पाएँगे। बाबा कहते सदा अपने सामने सर्व प्राप्तियों को इमर्ज रखो और उड़ती कला में उड़ते रहो तो समस्या रूपी पहाड़ को सेकंड में पार कर लेंगे। तो सर्व प्राप्तियों को हमें इमर्ज करना है कि हम राजयोग में आने के बाद, बाबा के ज्ञान लेने के बाद क्या-क्या हमें प्राप्तियाँ हुई, उसको इमर्ज रखो और उड़ती कला में उड़ते रहो तो समस्या रूपी पहाड़ को सेकंड में पार कर लेंगे। सिर्फ वर्तमान और भविष्य प्रारब्ध के अनुभवी बनो। तो अभी वर्तमान में हम क्या है? श्रेष्ठ ब्राह्मण है और फ्यूचर में, भविष्य में क्या बनेंगे? श्रेष्ठ देवता। तो बस उसके अनुभवी बनो। तो बाबा कहते हैं, जैसे बाबा एग्जाम्पल देते हैं, स्थूल नेत्रों द्वारा स्थूल वस्तु स्पष्ट दिखाई देती है, ऐसे बुद्धि के अनुभव के नेत्र द्वारा प्रारब्ध स्पष्ट दिखाई दे। हर कदम में पद्मों की कमाई जमा करते रहो। तो बस हम क्या करते रहे, स्वदर्शन चक्र घुमाते रहे और अपना पुरुषार्थ बढ़ाते रहे और अपने भविष्य के पद को सोचते रहे, देखते रहे कि हम क्या बनने वाले हैं। तो बाबा कहते हैं उसी में ही हम अपने अनुभव के नेत्र द्वारा प्रारब्ध जब हमें स्पष्ट दिखाई दे और हर कदम में पद्मों की कमाई जमा करते रहे हम। तो बाबा कहते हैं कितनी भी चाहे समस्या हो हमारे सामने, उड़ती कला हो जाती है हमारी और हम उसको पार कर लेंगे। स्लोगन है आज का, जो सबका आदर करते हैं वही आदर मूर्त बनते हैं। जो सबका आदर करते हैं वही आदर्श मूर्त बनते हैं। अच्छा, तो बाबा की मुरली पूरी होती है। दो मिनट बाबा का ध्यान कर।